नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। तमिल एक्टर विशाल ने central board of film certification Mumbai के अफसरों पर रिश्वत लेने के आरोप लगाए हैं। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी 15 सितंबर को ही रिलीज हुई है। ये तमिल भाषा की साइंस फिक्शन फिल्म है। उनका आरोप है कि इसी फिल्म के हिंदी वर्जन को सेंसर से पास करवाने के लिए उन्हें अफसरों को साढ़े छः लाख रुपए की रिश्वत देनी पड़ी। विशाल ने सोशल मीडिया पर अपना एक वीडियो जारी कर ये सारे आरोप लगाए हैं। गुरुवार को एक्टर ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर करते हुए बताया कि सीबीएफसी के मुंबई ऑफिस में बैठे अफसरों ने उनकी लेटेस्ट फिल्म मार्क एंटनी के हिंदी वर्जन का सेंसर सर्टिफिकेट पास करने के लिए साढ़े छः लाख रुपए की रिश्वत की मांग की। विशाल ने कहा कि उनके पास इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था, क्योंकि इस फिल्म पर काफ़ी कुछ दांव पर लगा है। वीडियो अपलोड करते हुए विशाल ने लिखा, सिल्वर स्क्रीन पर करप्शन दिखाया जाना ठीक है, पर असल ज़िंदगी में इसे बचाया नहीं जा सकता। खास तौर पर गवर्नमेंट ऑफिस में, और इससे भी बुरा हो रहा है सीबीएफसी मुंबई ऑफिस में। मुझे अपने फिल्म मार्क एंटनी के हिंदी वर्जन के लिए दो ट्रांजैक्शन में साढ़े छः लाख रुपए देने पड़े। इसमें से तीन लाख रुपए मैंने फिल्म की स्क्रीनिंग और साढ़े तीन लाख रुपए सर्टिफिकेट के लिए दिए। विशाल ने आगे कहा, मैं ऐसा अपने लिए नहीं बल्कि दूसरे प्रोड्यूसर्स के लिए कर रहा हूँ। मेरा मेहनत से कमाया गया पैसा करप्शन में चला गया। बिल्कुल नहीं, यहाँ मैं सारे एविडेंस शेयर कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि हमेशा की तरह सत्य की जीत होगी। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।